बिजपी नेता की हत्या मामले में बड़ा खुलासा हुआ है आतंकी संगठन टियारेफ ने हत्या की जिम्मदारी ली है टेरो नेटवर्क की मदद से हत्या को अंजाम दिया गया जो जमू कश्मीन में राकेश पंडिता की हत्या हुई थी उस मामले में ये बड़ा खुलासा ह हुआ है और बड़ी बात यह है कि राकेश पंडिता को पहले पीटा गया था पिटाई से राकेश पंडिता का हात कीया की थी आतंकी संगठन TRF ने BJP नेता की हत्या की थी और इस मामले में खुलासा ये हुआ है कि टेरर नेटवर्क की मदद से ही हत्या को अंजाम दिया गया जिसमें पहले पीटा गया था TRF जैसे जुड़ा आतंकी संगठन है अमेत ये बड़ा खुलासा हुआ है कि पहले राकेश पंडिता की बिटाई हुई थी और जो जैसे जुड़ा संगठन है ट्यार एफ उसने इस बारदात को अंजाम दिया था आजी सोची समझी साजिश के तहर पे सत्याकान को अंजाम दिया गया था और इसमें ओवर ग्राउंड वरकर जो लोग आतंकियों की मदद करते हैं लगा तो उनको पर हमला किया गया उनको पहले मारा गया उसके बाद उनकी हत्या की गई और एक तरीके से सुरक्षा इजिंसियों के सूत्रों के मताबिक ओवर ग्राउंड वरकर को फिर से सक्री आतंकी बनाने की कोशिश घाटी में हुई है और टी आरेफ इसमें बहुत इंदर प्रण्ट एक आतंकी संगठन है जो कि कुछ महीनों पहले बना था ये इसमें तीनों गुप के जो आतंकी है वह शामिल है वह अपनी सक्रियता दिखा रहा है वह अनिर्देश दे रहा है और वह ओवर ग्राउंड वरकर को सक्री आतंकी बनाने की भून का अधा खर रहा है ठी मेरट, लखनव, सहरनपुर और गोरकपुर में ही 600 से जाधा आक्टिव केस होने की वज़ह से पामबंगियों में ठील नहीं दी गई है यूपी के गाज़ेबाद में भी कर्फ्यू में ठील दे दी गई है यहां दुकाने सुभा साथ बज़े से शाम साथ बज़े तक खु मती दी गई है जबकि शाधी समारों में 25 लोग और अंतिम संसकार में 20 लोग शामिल हो पाएंगे